वर्ष 2006 में शिक्षा जगत के एक शेत्र में अस्थेत्प में आने पाले असेंट पब्लिक सीनिर स्केंडरी स्कूल जो गिंदनेगर की एक होनहार विद्यार थी नवदिक्षिता भारती सेना में लेटिनेंट के तौर पर अपनी सिवायम प्रदान करेंगी नवदिक्षिता ने अपनी 12 तक की पढ़ाई एसन्स स्कूल से प्रप्त की इसके पहिशात आमी नसिंग कॉलेज से प्रिशीक्ष्र प्रप्त किया स्कूल के निदेशक लगी ठाकुर ने बताया कि नवदिक्षिता शुरू से ही पढ़ाई में बहुत तेज थी और वह स्कूल में हमेशा टॉप करती थी उन्होंने बताया कि नवदिक्षिता के पिता बंसल लाल भी सेना में अपनी सेवाइं प्रदान कर रहे हैं तथा माता बीना देवी मैन भरोला पंचायत की प्रदान है स्कूल के मुख्य अध्यापक जोगिंदर ठाकुर ने पूरे स्कूल की तरफ से नवदिक्षिता वह उनके माता पिता को बढ़ाई और शुबकामनाई प्रदान की नवशकार आज मुझे ये बताते हुए अती हर्ष हो रहा है कि हमारी एक विद्यार्थी नवदिक्षिता जो पिछले चार वर्सों से आर्मी नर्सिंग कॉलेश से अपनी पढ़ाई पूरी करने के पश्याथ पिछले कल ही भार्दिय सेना में एज लेटिनेंट अपनी परदान करेंगी तो ये बहुत ही हर्ष का विशे है इसके लिए मैं नवदिक्षिता के माता पिता को और नवदिक्षिता को बधाई देना चाहूंगा साथ में मैं बताना जाहूंगा कि नवदिक्षिता के पिता स्वयम आर्मी में से वाईं परदान कर रहे हैं और इनकी म माता स्थानिय पंचायत में पर्धान है, तो इसके लिए सभी को हार्दिक पधाई एवब सुब कामना है। लाइप डैंस टीवी के लिए जोगंदरनागर से आनिता शर्मा खेरेपर हो रहा है। आपके विधायक ने पिछले चार साल में क्या कुछ किया, क्या मुकमल हुआ और किसे किया दर्किना, जनता से कितना रहा सरोकार और क्या रही विकास के रफता है। लाइप डैंस टीवी दिखा रहा है। हर एक विधायक का रिपोर्ट कार्ड खास वीडियो सीरीज में देखिए। आपके विधान सवा इलाके में विकास के दावे और उन पर विपक्षियों का पलटवार। शाथी इलाके के निश्पक्ष लोगों की निश्पक्ष राय भी हर हफ़ते केवल लाइप डैंस टीवी पर आप भी अपने विधायक के कारेकाल पर टिपनी करना चाहे। तो हमें भेज़े अपना वीडियो ब्यासी एकसो अठान में 00003 या ब्यासी एकसो अठान में 00004